अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ मोहम्मद अज़हर और आज हम बात करेंगे NO NC contact और auxiliary contact और टाइमर में NO NC contact के बारे में और लिमिट स्विच में जो NO NC का कॉन्सेप्ट है उसके बारे में। कल हमने वीडियो बनाई थी तो उसमें एक दोस्त ने क्वेश्चन किया था कि NO NC के बारे में और auxiliary contact में जो भी डिफरेंस है वो प्लीज़ बता दीजिए। तो इसमें अगर हम देखें तो डिफरेंस तो कोई चीज़ भी नहीं है दोनों में। NO NC contact ये एक magnetic contactor है ना, तो इसमें जैसा कि आपको नज़र आ रहा होगा NC contact है और नीचे भी NC contact है, ठीक है, और ये NO contact है और ये भी NO contact है, राइट। लेकिन ये magnetic contactor के साथ में है, ये magnetic contactor है। इसकी अगर हम वैल्यू की बात करें तो ये थर्टी टू एम्पेयर का है, थर्टी टू एम्पेयर में है और ये इसके साथ ही है। यानी इस पर आप थ्री फेज़ की पावर अगर देते हैं आर वाई बी और आउट में थ्री फेज़ की पावर ले सकते हैं आर वाई बी के हिसाब से, ठीक है। और ये जो कॉन्टैक्ट होता है एन ओ या N C contact, N O का मतलब होता है नॉर्मली ओपन और एन सी का मतलब रहेगा नॉर्मली क्लोज, यानी एक स्विच की तरह ये वर्क करते हैं। और अगर हम बात करें जो auxiliary contactor है, ये auxiliary contactor है, तो इसमें क्या रहेगा, जैसा कि आपको साफ नज़र आ रहा होगा, ये देखिए थर्टीन नंबर एन ओ है और फोर्टीन नंबर एन ओ है, ठीक है। ऊपर से अगर हम एक वायर देते हैं और नीचे से एक वायर लेते हैं तो ये एन ओ है, यानी नॉर्मली ओपन है, यानी आपस में कनेक्ट नहीं है, ओपन है, ठीक है। और ट्वेंटी वन पे अगर हम एक वायर देते हैं और ट्वेंटी टू से एक वायर लेंगे तो वो नॉर्मली क्लोज रहेगी, यानी कनेक्ट रहेगी नॉर्मली हालत में। जो ही कॉन्टेक्टर ऑन होगा, कॉन्टेक्टर ऑन कैसे होगा, कॉन्टेक्टर ऑन करने के लिए अलग से हमें पावर सप्लाई देना पड़ती है। इस पर लिखा रहेगा टू थर्टी वोल्टेज, टू फोर्टी वोल्टेज, ठीक है। उसके लिए ये ए वन और ए टू, यहाँ पर हम अपनी सप्लाई प्रोवाइड करेंगे। और इसे सप्लाई प्रोवाइड करने से क्या होगा, ये जो टर्मिनल है ये अपनी कंडीशन बदल लेंगे, यानी जो एन ओ है वो एन सी हो जाएगा और जो एन सी है वो एन ओ हो जाएगा। और इसकी ज़रूरत कहाँ पर पेश आती है, जैसा कि स्टार डेल्टा कनेक्शन हो गया, रिवर्स फॉरवर्ड हो गया, अपना लाइट कंट्रोल पैनल में इंडिकेटर लगाने के लिए, या कि डुअल स्टार्टर बनाते वक्त जब हम इंडिकेटर वगैरह लगाते हैं या अलार्म वगैरह लगाते हैं तो वहाँ पर हमें auxiliary contact N O N C terminal की ज़रूरत पड़ती है। जैसे अगर हम यहाँ पर एक ओवरलेड ओवरलोड रिले का यूज़ करते हैं तो अगर इंडस्ट्रियल एरिया की बात करें तो वहाँ पर तो बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है magnetic contactor का, NO NC का जो कंसेप्ट है। जिन दोस्तों का ये कंसेप्ट क्लियर नहीं होगा वो इंडस्ट्रियल एरिया में वर्क नहीं कर सकते। और अभी जितना भी जदीद इलेक्ट्रिकल वर्क आता जा रहा है, बिल्डिंग लाइन में भी magnetic contactor का बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है। और उसके बाद ये जो NO NC का कॉन्सेप्ट है ये हर दोस्त को क्लियर करना पड़ेगा। है ये कुछ भी नहीं है। अगर सिंपल इसकी बात करें तो ये एज ए स्विच है। जैसे हम एक लाइट ऑन करने के लिए एक स्विच ऑन करते हैं, ये अगर एक स्विच ऑफ हालत में है तो वो NO है, यानी नॉर्मली ओपन है, और जो ही हम स्विच को ऑन करते हैं तो वो NC हो जाएगा, यानी लाइट हमारी वर्क करना शुरू कर देगी। इसी तरह ये जो NO NC का कॉन्सेप्ट है, इसको थोड़ा सा अगर आप इसको समझने की कोशिश करें तो ये एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट नहीं है। और auxiliary contact है जो, इसका यूज़ हम वहाँ पर करते हैं जहाँ पर हमें बहुत ज़्यादा कंट्रोल, यानी कोई इंडिकेटर वगैरह लगाने हो या कि होल्ड करना हो कॉन्टैक्टर को, इसलिए हमें NO NC contactor का यूज़ करना पड़ता है। तो उसके बाद अगर हम बात कर रहे हैं टाइमर की, ये टाइमर है, तो टाइमर में आपको नज़र आ रहा होगा, यहाँ पर थोड़ा करीब करते हैं, ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है वन टू थ्री। तो जो टू नंबर है वो तो हो गया कॉमन पॉइंट, ठीक है। और उसके बाद जो वन नंबर है इसका वो NC है, यानी नॉर्मली क्लोज है इस वक्त, और थ्री नंबर है जो वो नॉर्मली ओपन है, ठीक है। इसमें भी कंसेप्ट यही रहेगा NO NC का। जितने भी डिजिटल टाइमर हों या के जो एनालॉग टाइमर हों, कोई भी, इनमें कंसेप्ट ये NO NC का ही यूज़ होगा। और अगर किसी भी दोस्त को ये कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आ रहा तो वो कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। और आज हमने अपना व्हाट्सअप नंबर भी दिया हुआ है, ये नीचे, ये हमारा न्यू व्हाट्सअप नंबर है, ये ऑन रहेगा टू मंथ के लिए। उसके बाद हमारा जो पुराना वाला व्हाट्सअप नंबर था वो ऑन हो जाएगा। तो ये थोड़ी सी प्रॉब्लम आ गई थी, इसलिए हमें ये व्हाट्सअप नंबर ऑन करना पड़ा। ये व्हाट्सअप नंबर है दोस्तों, जो हमारे दोस्त पहले व्हाट्सअप पर एजुकेशन ले रहे थे वो दोबारा कांटेक्ट करके यानी अपने क्वेश्चन कर सकते हैं और हम पूरी कोशिश करेंगे उन्हें टाइम देने की। तो ये देखिए यहाँ पर नज़र आ रहा होगा आपको, साफ लिखा हुआ है सेवन और एट। तो ये इसके टाइमर के पॉइंट हैं, इस पर वोल्टेज प्रोवाइड करेंगे हम टू थर्टी वोल्टेज, ठीक है दोस्तों। तो अगर नीचे इधर देखते हैं हम इसे इस साइड से, ये सेवन और एट है जो, यहाँ पर हम न्यूट्रल और फेस प्रोवाइड कर देंगे। और उसके बाद क्या करते हैं, आठ, अगर फॉर एग्जांपल एट नंबर पर हमने फेस प्रोवाइड किया तो वहाँ से हम एक वायर दे देंगे टू नंबर में, और टू और जैसा कि यहाँ पर ऊपर नज़र आ रहा है वन, टू और वन जो टर्मिनल है वो अपना हो जाएगा, अपना कॉन्टैक्ट NC contact बन जाएगा, यानी नॉर्मली क्लोज, और नॉर्मली ओपन रहेगा तीन नंबर। तो ये जो तीन नंबर है, यहाँ से हम वायर लेकर किसी भी magnetic contactor को होल्ड कर सकते हैं या किसी भी लाइट को कंट्रोल कर सकते हैं, जिस चीज़ को आप कंट्रोल करना चाहते हैं। ये देखिए, तीन नंबर से वायर जाएगी किसी भी कॉन्टैक्टर को होल्ड करने के लिए या किसी भी लाइट को कंट्रोल करने के लिए, क्योंकि ये NO कॉन्टैक्ट है, ठीक है। और जितना भी हमने यहाँ पर टाइम दिया रहेगा उसी के हिसाब से ये NO NC जो ही यानी वो टाइम क्लियर हो जाएगा, उसके बाद वो जो आपका टर्मिनल है वो दोबारा NO से NC से NO में बदल जाएगा, ठीक है दोस्तों। और जो हमारा ये टर्मिनल था वन, जैसे आम हालत में यहाँ पर लिखा हुआ है, ये साफ नज़र आ रहा है कि ये NC है, तो बाद में ये NO हो जाएगा और जो हमारा थ्री नंबर है वो NC हो जाएगा, यानी ये चेंज हो जाता है इसका। और उसके बाद अगर हम बात करें लिमिट स्विच की, तो ये इस पर हमने लिख रखा है स्पेशली समझाने के लिए। इस वक्त ये NO हालत में है और NC आने पर ये लाइट को ऑन कर देता है। ये आम तौर पर इंडस्ट्रियल एरिया में तो इसका बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है। ये देखिए, यानी अभी NO है, अभी ऑफ हालत में है, जो ही NC पर आएगा तो ये किसी भी चीज़ को ऑन कर देगा या किसी मोटर को ऑन कर देगा या कि किसी भी लाइट वगैरह को ऑन कर देगा। इससे आप किसी भी चीज़ को कंट्रोल कर सकते हैं, किसी मोटर को कंट्रोल कर सकते हैं, किसी लाइट को कंट्रोल कर सकते हैं, किसी डोर को। अगर आप चाहते हैं कि फॉर एग्जांपल MDB में, SMDB में जो बड़े पैनल होते हैं, LCP वगैरह, वहाँ पर भी लिमिट स्विच का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। और इसी से जब हम डोर ओपन करते हैं तो हमारी लाइट ऑन हो जाती है, यानी डोर ओपन करते हैं तो ये चीज़ पीछे चली जाती है और हमारी लाइट ऑन हो जाती है। जो ही हम डोर बंद करते हैं तो हमारी लाइट ऑफ हो जाती है। उम्मीद है दोस्तों आपको NO NC का जो कंसेप्ट है थोड़ा सा क्लियर हो गया होगा। और जिन दोस्तों का अभी कुछ क्वेश्चन बाकी हैं वो कमेंट्स करके पूछ सकते हैं और हम अपनी पूरी कोशिश करेंगे आपको गाइड करने की। और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए और हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा।